नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। आपको बता दें कि सरकार द्वारा तिरपन हज़ार पदों पर वैकेंसी निकाली जा रही है, जबकि दोस्तों कुछ जिलों में यह आवेदन की प्रक्रिया शुरू भी हो चुकी है। और आपको बता दें, अगर आप भी anganwadi के तहत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि इस भर्ती में आपका सिलेक्शन हो, तो दोस्तों सरकार द्वारा कुछ निर्देश जारी किए गए हैं जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण हैं। अगर आप वह निर्देश मानते हैं तो दोस्तों तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। चाहे आप सहायिका के पद पर आवेदन करना चाहते हो, चाहे हेल्पर के पद पर आवेदन करना चाहते हो, या फिर दोस्तों आप कार्यकर्ता के पद पर आवेदन करना चाहते हो, आपको यह निर्देश मानने ही हैं। अगर आप यह निर्देश नहीं मानते हैं तो दोस्तों आपका किया हुआ रजिस्ट्रेशन रद्द हो जाएगा। तो दोस्तों सरकार द्वारा क्या नोटिफिकेशन जारी किया गया है, आपको यहाँ पर तमाम जानकारी मिलने वाली है। अगर आप भी anganwadi के तहत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि हम आपको जो सरकार द्वारा निर्देश जारी किए गए हैं वह स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको यहाँ पे जो सरकार द्वारा निर्देश जारी किए गए हैं वह स्टेप बाय स्टेप बता देते हैं। सरकार द्वारा तिरपन हज़ार पदों पर anganwadi bharti निकाली गई है दोस्तों। साथ ही आपको बता दें, यह ऑनलाइन आवेदन छह चरणों में किए जाएंगे, जबकि पहले चरण में आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और यह जो पहला चरण शुरू किया गया है इसमें आठ जिले आते हैं। दोस्तों आवेदन शुरू हो चुके हैं इन आठ जिलों में और सरकार द्वारा 27 मार्च 2021 को आवेदन प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है। जबकि दोस्तों यहाँ पर जो सरकार द्वारा लास्ट डेट निर्धारित की गई है वह 16 अप्रैल 2021 की गई है। अब दोस्तों अगर आप भी इसके तहत आवेदन करना चाहते हैं तो आपको कुछ निर्देश मानने होंगे। दोस्तों आपको बता देते हैं कि यूपी बाल विकास सेवा की ऑफिशियल वेबसाइट बाल विकास UP dot G O V dot in पर भर्ती नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही आवेदन की दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। अब दोस्तों आपको बता दें कि कैंडिडेट तो को यह सलाह दी जाती है कि अगर सरकार द्वारा यह निर्देश जारी किए गए हैं, जो पंद्रह निर्देश हैं, अगर आप यह मानते हैं तो दोस्तों आवेदन करते समय आपको यहाँ पर ध्यानपूर्वक पढ़ना है ताकि कोई दिक्कत आपके सामने ना आए।
दोस्तों, जो पहला निर्देश है वह आपको बता देते हैं। आवेदिका द्वारा विभागीय वेबसाइट, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो सरकार द्वारा साइट जारी की गई है, Bal Vikas UP dot G O V dot in पर अगर आप आवेदन करते हैं तो आपका जो फॉर्म है वह मान्य होगा। अन्यथा अगर दोस्तों आप अलग वेबसाइट पर वेबसाइट पर आवेदन करते हैं तो आपका फॉर्म मान्य नहीं होगा। नंबर दो दोस्तों, आवेदन करने की प्रक्रिया बिल्कुल निःशुल्क है, आपका कोई भी पैसा इसके तहत नहीं लिया जाएगा। नंबर तीन दोस्तों, चयन की कार्रवाई जनपद स्तर से संपादित की जानी है और आपको बता दें किसी भी शंका समाधान हेतु जिला जिला अधिकारी, जिला कार्यक्रम और दोस्तों अधिकारी से समाधान करा सकते हैं। अब नंबर चार आता है दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते समय सभी प्रविष्टियाँ हिंदी में एवं नंबर को अंग्रेजी भाषा में भर सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपको इन चिन्हों का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप इन चिन्हों का इस्तेमाल करते हैं तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वह सरकार द्वारा रद्द कर दिया जाएगा, यह मान्य नहीं होगा अगर आप इन चिन्हों का उपयोग करते हैं। दोस्तों नंबर पाँच आता है, आवेदका को निर्देश किया जाता है कि वे अपने ऑनलाइन आवेदन के से संबंधित व्यक्तिगत जानकारी जैसे पंजीकरण संख्या, जन्मतिथि, आधार नंबर और सामान्य आईडी आदि किसी अन्य व्यक्ति से साझा न करें। अगर आप यह किसी व्यक्ति से साझा साझा करते हैं तब भी आपका फॉर्म मान्य नहीं होगा। नंबर छः दोस्तों, आवेदका कृपया ध्यान दें कि ऑनलाइन आवेदन जमा करने के बाद इसमें किसी भी स्तर पर बदलाव नहीं किया जाएगा। दोस्तों अगर आप ध्यान से सुनिए, अगर आप ऑनलाइन आवेदन अप्लाई कर देते हैं और आपकी कोई उसमें मिस्टेक रह जाती है तो आप उसमें दोबारा क्रिएशन नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों आपसे निवेदन है, जब भी आप अपना ऑनलाइन आवेदन करें तो फॉर्म को अच्छी तरह से भरें। आप उसमें देख लें कि इसमें कोई गलती तो नहीं है, आधार कार्ड में, नंबर में या फिर आपके एड्रेस में कोई मिस्टेक तो नहीं है, वह ध्यानपूर्वक देख ले, क्योंकि अगर आप एक बार इसे अप्लाई कर देते हैं तो आप इसमें दोबारा से कोई क्रिएशन नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों नंबर सात आता है, ऑनलाइन आवेदन पत्र हिंदी में उपलब्ध है जिसे आवेदका द्वारा अंग्रेजी एवं हिंदी दोनों भाषाओं में भरा जा सकता है। ऑनलाइन आवेदन पत्र चार भागों में भरा जाएगा। अब दोस्तों वह चार भाग कौन कौन से हैं वह भी जान लीजिए। दोस्तों नंबर आठ आता है भाग एक। दोस्तों भाग एक में उम्मीदवार की व्यक्तिगत विवरण अंकित करेंगे, यानी कि जो उनकी व्यक्तिगत जानकारी है वह नंबर एक भाग में भरी जाएगी। अब दोस्तों नंबर नौ आता है पंजीकरण भाग के दो में।
नंबर दो में दोस्तों आवेदका को शैक्षिक योग्यता को भरना होगा, यानी कि क्या योग्यता है वह इसमें भरना होगा। ग्रेड, सी जी पी ए और प्रतिशत की गणना स्वचालित रूप से की जाएगी। यानी दोस्तों आपको नंबर दो में भरना होगा आपकी क्या योग्यता है, आपने दसवीं की है, बारहवीं की है, वह भरना होगा, किस साल में की है, कितने अंक प्राप्त किए हैं, ये तमाम जानकारी आपको नंबर दो में भरने होंगे। अब दोस्तों आता है नंबर दस। नंबर दस में आपको करना क्या है दोस्तों, नंबर दस भाग तीन, भाग तीन में आवेदका को फोटोग्राफ और हस्ताक्षर हस्ताक्षर अपलोड करने होंगे। दोस्तों स्क्रीन की गई फ़ोटो जो यहाँ पर बताया गया है जेपीजी, जेपीईजी और पीएनजी प्रारूप में होना चाहिए, तभी आपका फ़ोटो अपलोड होगा और वह मान्य होगा। दोस्तों यहाँ पर जो फ़ोटो साइज दिया गया है वह 20 के बी का होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर अपलोड कर पाएंगे। और जो सिग्नेचर का साइज यहाँ पे दिया गया है वह 10 के बी का होना चाहिए, तभी यहाँ पे अपलोड होगा और तभी यह मान्य किया जाएगा। अब दोस्तों बात आती है नंबर 11 की। नंबर 11 में दोस्तों नंबर 11 भाग चार, भाग चार में आवेदका को घोषणा के लिए सहमत होना होगा कि आवेदक की अंकित तिथि से पहले भविष्य में आवश्यक सुधार करने के लिए सेव ड्रॉप बटन पर क्लिक करना होगा। यानी दोस्तों वहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं जिसे आपको ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है, फिर उसे यहाँ पर ड्रॉप बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों नंबर बारह आता है। नंबर बारह में आवेदन फॉर्म के सफलतापूर्वक जमा होने के बाद आवेदक के पंजीकरण मोबाइल नंबर पर स्वचालित संदेश भेजा जाएगा। यानी दोस्तों वहाँ पर आपका जब फॉर्म भरा जाएगा वहाँ पर आपके फॉर्म पर एक मैसेज आएगा। उसके उपरांत दोस्तों नंबर तेरह पर आता है जो महत्वपूर्ण सूचना है आपके लिए। आवेदका द्वारा आवेदन पत्र भर देने मात्र से आवेदका को पात्रता एवं चयन का अधिकार प्राप्त नहीं होगा। दोस्तों यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन होगा वह मेरिट के तौर पर किया जाएगा, यानी कि आपका कोई इसमें एग्जाम नहीं होगा, केवल यह मेरिट के हिसाब से आपका सिलेक्शन सरकार द्वारा किया जाएगा। अब नंबर चौदह दोस्तों किसी भी पूछताछ या सहायता के लिए अगर आप संपर्क करना चाहते हैं तो यहाँ पर सरकार द्वारा मोबाइल नंबर और यहाँ पर वेबसाइट भी दी गई है, जिसके ज़रिए आप अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं या कुछ आपका सवाल हो वह पूछ सकते हैं। और वह क्या है दोस्तों वह भी आपको बता देते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे टोल फ्री नंबर जो दिया गया है वह एक आठ डबल जीरो एक आठ जीरो पाँच पाँच जीरो जीरो यह टोल फ्री नंबर है। आप यहाँ पे कॉल करके अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं या फिर अगर आपका कोई सवाल है वह पूछताछ कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे सरकार द्वारा एक ईमेल आईडी भी दी गई है, I C D S A W W one two three four at the rate Gmail dot com. यह एक ईमेल आईडी है दोस्तों, आप यहाँ पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। दोस्तों नंबर आता है पंद्रह। आवेदका द्वारा उपयुक्त समस्त महत्वपूर्ण अनुदेशों को पढ़ने तथा समझने के बाद सहमति की दशा में नीचे अंकित बटन यस को दबाना होगा। इसके बाद आवेदन फॉर्म खुलेगा, यानी कि दोस्तों जिसमें आपको आवेदन करना है वह फॉर्म आपके सामने निकल कर आ जाएगा, जिसमें आपको दोस्तों चार स्टेप जैसे हमने आपको बताए हैं, चार स्टेप में चार स्टेप में आपको यह फॉर्म भरना होगा। वह स्टेप क्या है दोस्तों, वह हमने आपको बता दिए हैं। तो दोस्तों ऐसे आप अपना फॉर्म भर सकते हैं और अगर आप यह निर्देश मान लेते हैं तो आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा और सरकार द्वारा मान्य भी किया जाएगा और दोस्तों आपका इसमें सिलेक्शन भी किया जाएगा। दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको यह जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए। फिर आपका कोई सवाल है तो दोस्तों आप हमें सवाल कर सकते हैं, हम आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।